हेलो गाइस आज हम कुछ अडवांजड वर्ड्स सीखेंगे नर्चर वर्वू फॉर्म में इसके दो मिनिंग्स होते हैं पहला बढ़ते बच्चों या पौधों की देख भाल और रक्षा करना या फिर पालना कोशना दूसरा मिनिंग होता है विकास और सफलता प्रापती के लिए प्रोसाहित करना नाउन फॉर्म में इसका मिनिंग होता है देख भाल आजे इसको एक्जामपल से समसते हैं वह उसके बच्चों का पालन पोशन करना चाहता है नेक्स्ट एक्जामपल इस दट्री ग्रिव वेल इन हर नर्चर उसके पालन पोशन में पेंड अच्छी तरह विक्सित हुआ नेक्स्ट वन इस टैकल टैकल एक वर्ब है इसका मिनिंग होता है कठिन इस्थिती या समस्या का हल निकालने का प्रयाश करना या फिर निपटना दिल विथ, पुट अफ विथ, कॉप विथ, ग्रेपल विथ ये सारे इसके सिनोनेम्स हैं आई इसको एक्जामपल से समझते हैं I don't know how to tackle this problem मुझे नहीं पता कि इस समस्या से कैसे निपटा जाए नेक्स एक्जामपल इस We will have to tackle this difficult problem हमें इस कठिन समस्या से निपटना होगा नेक्स्ट वन इस थरली थरली एक एड़वर्ब है इसका मनिंग होता है पूर्णतया पूरी तरह से या फिर पूरा-पूरा आई इसको एक्जामपल से समझते हैं He was thoroughly dissatisfied with your work वह तुमारे काम से फूरी तरह असंतुष्ट था नेक्स्ट इग्जामपल इस I studied that book thoroughly मैंने उस किताब का अच्छी तरह से अध्यन किया नेक्स्ट वन इस इलोग इलोग एक वर्ब है इसका मनिंग होता है विवाह के लिए चुपचप भाग जाना या फिर घर से भाग कर साधी करना इलोग के साथ विद प्रिपोजिशन का यूज किया जाता है आई इसको इग्जामपल समझते हैं इस गल्फेंड इलोग विद समवन उसकी प्रेमी का किसी के साथ भाग गई नेक्स्ट इग्जामपल इस She doesn't want to elope with him वो उसके साथ भाग कर साधी नहीं करना चाहती गाईज अगर आप Advanced English Structure की e-book बाई करना चाहते हैं तो एक छोटा सा Contribution देकर आप बाई कर सकते हैं लिंक आपको description में मिल जाएगा जिसमें आप High Level English Conversation में इस्तमाल होने वाली 100 plus Advanced English Structures आप description से डाउनलोड कर सकते हैं आप मारा Telegram Channel भी जोइन कर सकते हैं जहां आपको Advanced Vocabulary सीखने को मिलती है साथ पीडियेप भी प्रोवाइड किया जाता है Guys, वीडियो आपको पसंद आए Like, Share and Subscribe करना बिल्कुल भी न भूलें Next one is Extol Extol एक वर्ब है इसका मिलिंग होता है प्रसंसा करना, सरहना या फिर तारीफ करना आएए इसको एक्जामपल से समझते हैं She was extolled as a doctor एक डाक्टर की रूप में उनकी सरहना की गई Next example is I was extolling of his work मैं उसके काम की तारीफ कर रहा था तो Guys, आज के लिए बस इतना ही Thanks for watching